दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम टोटल 5 शेर्स के बारे में बात करने वाले हैं वीडियो के स्टार्टिंग मैं IRCTC के साथ कर रहा हूँ जहां पर हमें आज के तिन तीन बड़ी अपडेट्स यहां पर आते हुए देखने को मिल रही है और जैसा कि मैं आपको completely कभी से केते हुए आ रहा हूँ कि यह शेर्स आपको split के पिले ही 5000 रुपे तक के target आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे तो finally आज के दिन हमें इसके अंदर वापिस all time high देखने को मिल चुका है और 4845 रुपे का target यहाँ पर IRCTC के अंदर आजी के दिन हमें अच्छी होते वे भी देखने को मिल चुका है साथी साथ IRCTC के अगर आज के high की बात करें तो आज के दिन shares ने 4964 रुपे यानि कि 5000 के target से सिर्फ 36 रुपे नीचे यहाँ पर हमें ये shares देखने को मिला है जो कि आपको मंडे के दिन इस share के अंदर 5000 रुपे के target भी 100% देखने को मिलने वाले है चलिए दोस्तों बात कर लेते IRCTC की तरफ से क्या तीन बड़ी updates यहाँ पर निकल कर आ रही है उसके बेले यदि आपने चेनल पर first time विजिट के आए तो चेनल को सब्सक्राइब करना और बिल आइकन को प्रेस करना बिलकुल में मत भुलिएगा तबसे बेली news जो IRCTC की तरफ से निकल कर आ रही है update confirm कर सकते हैं 8 October 2021 आजी की दिन की यह news निकल कर आई है जिसमें Indian Railways plans to run 1500 festival special train from Delhi from 10th October तो यहाँ पर IRCTC 10 October से 1509 festival special trains यहाँ पर चलाने जा रही है तो ultimately बहुती शांदर news हमें IRCTC की तरफ से यहाँ पर यह आते हुए देखने को मिल रही है तो जो last year हमें COVID के impact के current IRCTC की तरफ से जो special trains थी उसके अंदर विरावट देखने को मिली थी जो train यहाँ पर नहीं चलाए गई थी अब finally यहाँ पर IRCTC Indian Railway को पूरी तरीके से track पर लाने में लगी हुई है अगली बड़ी updates की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं IRCTC ने आजी के दिन से भारत दर्शन tourist train भी यहाँ पर start कर दी है 8 October 2021 याने की आजी के दिन से आपको यहाँ पर यह train की launching देखने को मिलने वाली थी तो finally यहाँ पर आजी के दिन हमें भारत दर्शन tourist train भी यहाँ पर चलती हुई देखने को मिल चुकी है जिससे company को बहुत ज़्यादा benefit मिले वाला है और अब बात कर लें तीसरी बड़ी updates के बारे में तो IRCTC ने अपने quarter ending मेर याने की quarter to complete होने के बाद में अपनी share holdings patent को यहाँ पर declare कर दिया है और IRCTC की share holdings patent के अंदर हमें जो public institution का stake है वो काफी शांदर तरीके से increase होते हुए यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो यदि आपने भी IRCTC के अंदर investment कर रखा है तो यहाँ पर आप अपनी positions को long term purpose से continue रख सकते है दोस्तो बात कर लें another shares के बारे में जिसका नाम है Reliance Industry Reliance Industry को लेकर एक बहुत बड़ी updates यहाँ पर निकल कर आ रही है साधी साथ आज Reliance Industry की share price के अंदर आपको लगब 4% तक की शांदर rally भी देखने को मिल चुकी है आप से बेली updates आप यहाँ पर देख सकते हैं आज ही के दिन निकल कर आई है जिसमें World Bank ने इंडिया की जो GDP है उसे grow होने के लिए यहाँ पर बहुत बड़ा reason दिया है 8.3% से grow होती हुए आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है जिसका बहुत ज़्यादा impact Reliance Industry को भी benefit यहाँ पर जाता है साथी साथ बात करें यहाँ पर another updates के बारे में तो इंडिया की number one company Reliance Industry बन चुकी है जिसने 18 लाग करोड के market capitalization को यहाँ पर आज ही के दिन cross कर दिया है अफली बड़ी updates की बात करें तो आप दीख सकते है Reliance Retail Ventures brings 7-11 to India after future exit तो यहाँ पर futures के exit होने के बाद में Reliance Retail Ventures अब पूरी तरीके से यहाँ पर 7-11 को करते हुए हमें देखने को मिल रहे है और आज की सबसे बड़ी update Reliance Industry को लेकर के Reliance Industry के जो target है वो आपको दिवाली तक 2800 यानि के 2800 रुपे के भी देखने को मिल सकते है Experts की तरह से काफी शानदार fresh buying इस shares के अंदर आते हुए हमें देखने को मिल रहे है जिस कारेंट से Expert ने इस shares को लेकर 2800 रुपे के target दिये है साथी साथ shares ने आज अपने नए all time high को भी अचीव कर लिया है और इसी के अंदर भी volume based काम भी बहुत ही शानदर तरीके से increase होते हुए हमें देखने को मिल रहा है नहीं दोस्तों बात कर लेते हैं another shares के बारे में जिसका नाम है IEX यानि की Indian Energy Exchange Limited जहां पर आज के दिन आपको इस shares के अंदर 10% का upper circuit देखने को मिल चुका है और साथ ही साथ shares के अंदर आज हमें नया 52 week का high भी देखने को मिल चुका है IEX के अंदर volume based काम के अंदर हमें बहुत ही शानदर breakout बनते वे देखने को मिल रहा है आज के दिन IEX के अंदर लगबग 2.40.000.000 quantity trade हुई है जिसके सामने 31.000.000.000 quantity deliverable base पर उठाए गई है IEX के अगर financial result भी आप देखेंगे तो company के sales quarter on quarter basis पर यहाँ पर बले ही 2 करोड रुपे से decrease हुई है लेकिन अगर आप company के net profit की तरफ नजर मारेंगे तो company का net profit यहाँ पर as compared to quarter 4 quarter 1 के अंदर 2 करोड रुपे से हमें increase होते हुए देखने को मिल रहा है साथ ही साथ अगर हम company की balance sheet की तरफ भी नजर मारें तो company के जो reserve and surplus है वो भी काफी शांदार तरीके से year on year basis पर हमें increase होते हुए देखने को मिल रहे है तो यहाँ पर भी आप अपनी positions को long term purpose से continue कर सकते हैं आने वाले 2 से 3 महिनों में यह shares आपको 1000 रुपे के level पर भी trade होते हुए देखने को मिल सकता है चलिए दोस्तों बात कर लेते another shares के बारे में जिसका नाम है Dixon Technologies Limited जी हाँ दोस्तों आज की दिन Dixon के अंदर आपको 8.5% तक की शांदार रेली देखने को मिल चुकी है और पिछले एक साल के अंदर ये shares लगबग 210% तक के multi wager returns अपने investors को बना कर दे चुका है Dixon industry के अंदर अगर आपने investment कर रखा है तो सबसे शांदर यहां पर जो update निकल कर आ रही है वो इसके quarter 2 के result से निकल कर आ रही है Dixon के quarter 2 के result के अंदर इनके जो net profit है उसके अंदर आपको year on year business पर 1000% तक की growth यहां पर देखने को मिल सकती है जो की quarter 1 के result में भी हमें देखने को मिली थी और साथ ही साथ company का जो revenue है वो भी यहां पर लगबग 300% तक यहां पर increase होते हुए देखने को मिल सकता है Dixon Technologies को लेकर यहां पर एक और बड़ी updates निकल कर आ रही है आजी के दिन आप यहां पर date confirm कर सकते हैं 8 October 2021 आजी के दिन यह news निकल कर आई है जिसमें Dixon Technologies to make Acer laptops in India under PLI scheme तो यहां पर Dixon को इस PLI scheme का जो की हमारी government की तरफ से launch करी गई है उसका बहुत ज़्यादा benefit देखने को मिल रहा है जिसमें Dixon will start with the production of 5 lakh Acer laptops annually in its plant in India the plant's capacity initially will be around 7 lakh laptops per annum going up in the next phase to 1 million तो यहां पर आने वाले next phase तक आपको जो यह capacity है यह लगबग 10 lakh per annum यानि कि हर साल आपको Acer के laptop बंते वे देखने को मिल सकते हैं तो definitely अगर आपने Dixon के अंदर भी investment कर रखा है तो इसके भी जो target है वो काफी bullish यहां पर लगाए जा रहे हैं अगर top players की भी बात करें तो Dixon का नाम भी हमें यहां पर देखने को मिलता है जिसमें आप देख सकते हैं 8.7% का stake all over India के अंदर market capture यहां पर Dixon ने कर रखा है अलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर shares के बारे में जहां पर आपको continuously upper circuit देखने को मिल रहे हैं मैं बात कर रहा हूँ FL India Limited के बारे में जहां पर आज के दिन भी आपको shares के अंदर 5% का upper circuit देखने को मिल चुका है FL India Limited जहां आज की दिन share के अंदर अगर आप यहां पर देखेंगे तो upper circuit लगने के बावजुद इस shares के अंदर काफी शांदर order book के अंदर fresh buying भी हमें आते हुए देखने को मिल रही है जैसा कि आपको पता कि FL India Limited ने अपने shareholders के लिए split यहां पर announce किया था जिसके अगर record date की बात करें तो आज ही के दिन याना कि 8 October 2021 इसकी record date रखी गई थी तभी आपको इस shares के अंदर इतनी शांदर fresh buying आते वे देखने को मिल रही है तो यदि आपने भी FL India Limited के अंदर investment कर रखा है तो यहां पर अगर आपने record date तक इस shares के अंदर investment कर रखा होगा तो definitely यहां पर company की तरफ से जो split announce किया गया है उसके लिए आप भी eligible हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों उमीद है आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आप कोई वीडियो और update पसंद आई है तो इसे like और share करना मत बुलेगा साथी साथ अगर आपने अभी तख हमारे टेलिग्राम चैनल को join नहीं किया है तो link आपको description box में मिल जाएगी मिलते है next video में तब तक के लिए stay connected, stay updated